सुप्रभात। समय से मिलेगा सम्मानजनक मेहनताना। अनुदेशक शिक्षा मित्र खास समाचार में स्वागत है। शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को अंत तक देखते हैं। नमस्कार साथियों, देश प्रदेश के समस्त गुरुजनों को मेरा सादर प्रणाम। प्रस्तुत है आज का बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश समाचार। साथियों welcome back. यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मुख्य सचिव कार्यालय उत्तर प्रदेश शासन, प्रथम तल लोक भवन उत्तर प्रदेश सचिवालय लखनऊ, दूरभाष संख्या इतने संख्या छः सौ चौरासी पी एस एम एस दो हज़ार इक्कीस और ये अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का पत्र है। समस्त अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव, सचिव आगामी चार नवंबर 2021 को दीपावली के पर्व को देखते हुए कृपया अपने अधीनस्थ समस्त विभागों कार्यालयों में यह सुनिश्चित कर लिया जाए कि समस्त कर्मियों सरकारी, अर्ध सरकारी, संविदा, आउटसोर्सिंग सहित को दिनांक एक नवंबर 2021 तक वेतन मानदेय आदि का भुगतान अवश्य हो जाए। कृपया इस संबंध में स्वयं समीक्षा कर भुगतान किए जाने की स्थिति से दिनांक दो नवंबर 2021 तक कार्मिक विभागों को अवगत करा दिया जाए। राजेंद्र कुमार तिवारी, मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश। ये आपने लेटर देखा। चार नवंबर को दीपावली है, ऐसे में सभी कर्मचारियों को समय पर वेतन भुगतान किया जाए। सीएम के निर्देश के बाद मुख्य सचिव आर के तिवारी और उनकी तरफ से दिए जाने का आदेश भी देर शाम तक जारी किया गया। सभी विभागों के अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव व सचिव को निर्देश दिए गए हैं कि वह वेतन व मानदेय का भुगतान सुनिश्चित करें और भुगतान किए जाने की स्थिति में दो नवंबर को कार्मिक विभाग को अवगत भी कराएं। साथियों, इस समय एक्शन में है सरकार, सारे कामों से सारे कामों को समय से करवाना चाह रहे हैं। दीपावली खुशियों का त्यौहार है, यह सुनिश्चित किया जाए कि प्रदेश के सभी सरकारी, अर्ध सरकारी, संविदा, आउटसोर्सिंग कर्मचारियों के अक्टूबर माह के वेतन मानदेय भुगतान प्रत्येक दशा में एक नवंबर तक कर दिया जाए। सीएम योगी आदित्यनाथ महाराज जी, अगर ये प्रक्रिया हमेशा ही चलती रहे तो आपकी अपार कृपा होगी। आपने बहुत ही उत्तम कार्य किया है कि एक तारीख तक हम सभी लोगों को हमारा मानदेय या जिन भाई बहनों का वेतन है वो मिल जाएगा, ताकि समय रहते वो अपने सारे कामों को निपटा सकेंगे। शिक्षा में अनुदेशकों को स्थायी बनाओ, ये एक समाचार कल के धरना से आ रहा है। दीपावली से पूर्व सभी विभागों के कर्मचारियों को सैलरी मानदेय भुगतान के संबंध में मैं आपको बता ही चुका हूँ और जहाँ तक है एक नंबर तक आ जाएगा और प्रदेश के समस्त कर्मचारियों को एक तक हर हाल में वेतन देंगे ताकि हम सब लोग अपना त्यौहार अच्छे से मना सकें। यहाँ पर ये लखनऊ से समाचार था और डायरेक्टली मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने ये पहल की है और शुरुआत भी किया है। देखते हैं एक तारीख तक सबके खातों में अपना धन या अपनी मेहनताना आ जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। और आ भी सकता है क्योंकि इस समय सरकार जो है पूरे जोश खरोश से लगी हुई है अपने वोटर्स, अपने सपोर्टर्स को और अपने कर्मचारियों को रिझाने, लुभाने और उनकी हर बात को पूरा करने के लिए लगी हुई है। शिक्षा मित्रों से संबंधित एक और समाचार है। संगठनों की मांगों की सूची पर मुख्य सचिव गृह को भेजी गई। दूसरी सूची में शिक्षा मित्रों को भी शामिल किया गया है। साथ ही रसोइया कल्याणकारी समिति उत्तर प्रदेश का गठन भी हो गया है। अब आप सोच रहे होंगे अनुदेशकों का नाम नहीं है, तो साथियों अगर शिक्षा मित्रों का जाएगा तो अनुदेशकों का भी जाएगा। हो सकता है प्रिंट मीडिया ने इसको महत्व नहीं दिया हो या किसी कारणवश भूल गए हों। शिक्षकों समेत चौदह पॉइंट बयासी लाख कर्मियों को बोनस का तोहफा, पचहत्तर प्रतिशत राशि जीपीएफ खाते में जमा होगी, शेष नकद मिलेगी। अनुदेशक शिक्षा मित्रों को तो ऐसा कुछ है ही नहीं भाई, उनका तो मानदेय दस हज़ार से ही कम है, तो उनको कहाँ से, अगर ये कुछ बढ़ाते हैं तो देखते हैं, क्योंकि पंद्रह से ऊपर होना चाहिए तभी हम लोगों का बोनस या जो भी है बचत हो सकती है, जीपीएफ या पीएफ बचत होगी। दैनिक ये है दैनिक वेतन भोगियों को भी मिलेगा बोनस। ऐसे दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी जो छः कार्य दिवसीय सप्ताह वाले कार्यालयों में बीती इकतीस मार्च तक तीन वर्ष या उससे अधिक समय तक लगातार काम किया हो और हर हाल हर साल कम से कम 240 दिन कार्यरत हों, उन्हें भी बोनस मिलेगा। तो इसका मतलब वेतन भोगी तो नहीं है शिक्षा मित्र अनुदेशक, लेकिन समाचार आ रहा है। चलिए मिलते हैं किसी और अपडेट के साथ। आपसे एक निवेदन है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।